जिक्र कर रहे थे जेडीयू bjp का, एलजेपी की भूमिका क्या होगी, क्योंकि एलजेपी की तरफ से बार बार संकेत दिया जा रहा है कि 143 सीटों पे वो चुनाव मैदान में उतरेंगे और जेडीयू के खिलाफ भी अपना उम्मीदवार खड़ा कर सकते हैं और खुद चिराग पासवान भी मैदान में हो सकते हैं, तो उसकी भूमिका क्या होगी बिहार के विधानसभा चुनाव में?
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। ब्रजेश जी, जो बात जो बात नीरज कह रहे हैं उसके मायने क्या?
देखिए जहां देखिए जहां तक चिराग का सवाल है, चिराग के बयान जो है सो काफी बड़बोले हैं। आप ध्यान रखिए पिछली बार का रिकॉर्ड देखिए ना, पिछली बार bjp के साथ चिराग पासवान ने चुनाव लड़ा था, एलजेपी जो है सो इकतालीस सीटों पे चुनाव लड़ी थी और नतीजा क्या रहा था, सिर्फ दो सीटें जीती थी। इसके पहले भी जब चुनाव हुए हैं, एलजेपी आप ध्यान रखिए अपने आप में कोई बहुत बड़ी ताकत नहीं है। चिराग पासवान के मंसूबे हो सकते हैं, उनके मन में हो सकता है लड्डू फूट सकते हैं कि वो बिहार के मुख्यमंत्री बने, लेकिन आप ध्यान रखें कि एक तो पासवान जो कास्ट बेस है एक बहुत ही छोटा कास्ट बेस है, पांच परसेंट का कास्ट बेस है। दूसरा उनके पास और कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके आधार पर वो जो है किसी भी किस्म का बड़ा समर्थन लेकर आ सके। तो चिराग पासवान निश्चित तौर पर ध्यान रखें कि Nitish Kumar के सामने जो भी बयानबाजी करते रहे हो, चिराग पासवान की अपने आप में अकेले की उनकी पार्टी की ऐसी कोई औकात नहीं कि बिहार में कोई बड़ा चेंज ला सके। आप ध्यान रखें कि बहुत पहले पासवान जब बिल्कुल बहुत मजबूत थे तब सत्ता की चाबी लेकर घूम रहे थे, लेकिन उसी साल जो दूसरे चुनाव हुए उसमें पासवान हवा हो गए। तो सीनियर पासवान को इस बात का भली भांति अंदाजा था। चिराग पासवान युवा है, महत्वाकांक्षाएं बड़ी हैं, बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, लेकिन एंड ऑफ द डे जो है वह जाकर जो है Nitish Kumar की अगुवाई में ही जो बिहार में जो चुनाव होने जा रहे हैं, जो NDA जिसमें कि bjp और जेडीयू दोनों साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, साथ ही आएंगे।
हम्म। हम्म।
उनके पास और कोई चारा नहीं है, वो कहीं जा भी नहीं सकते। उनकी कार्ड के लिए ऑलरेडी मांझी को Nitish Kumar ने आगे बढ़ा रखा है।
हम्म। यानी महज सिर्फ हवाबाजी। इस सबके बीच ये भी बता दें कि बिहार विधानसभा चुनावों का ऐलान होते ही इन बड़े चेहरे, जो चेहरे हम आपको दिखाने जा रहे हैं, उन बड़े चेहरों पर सभी की नजरें होंगी। ये वो बड़े चेहरे हैं जिनकी पार्टियों के अच्छे और बुरे प्रदर्शन की जिम्मेदारी इन्हीं के कंधों पर होती है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर एक बार फिर अपनी पार्टी जेडीयू को जीत दिलाकर सत्ता में बने रहने का दबाव है, तो bjp को अपनी ही सहयोगी जेडीयू से अच्छा प्रदर्शन करके सत्ता में अपनी हिस्सेदारी को और मजबूत करने का। उधर बिना लालू के करिश्मे के Tejashwi Yadav पर आरजेडी के अच्छे प्रदर्शन की जिम्मेदारी है। चिराग पासवान, जीतन राम मांझी, पप्पू यादव, Upendra Kushwaha पर भी अपनी अपनी पार्टियों के अच्छे प्रदर्शन की जिम्मेदारी है। ये वो तमाम बड़े चेहरे जिनके ऊपर जिम्मेदारी ये है कि वो अपनी पार्टी का बेहतर प्रदर्शन करने के लिए जी जान से जुट जाएं। हालांकि जो तमाम नेता वो तो यही कह रहे हैं कि जमीनी स्तर पर लगातार उनकी तैयारियां पहले से चल रही थी और अब वो पूरी तरीके से तैयार है। लेकिन ये वो बड़े चेहरे आपको बता रहे हैं जिनकी प्रतिष्ठा भी इस बार चुनाव में दांव पर लगी हुई है। एक तरफ सुशील मोदी, दूसरी तरफ Tejashwi Yadav, एलजेपी के चिराग पासवान, तो वहीं जीतन राम मांझी, Upendra Kushwaha और पप्पू यादव, इन सभी की इन सभी की होगी अग्नि परीक्षा, क्योंकि इन सभी पर जिम्मेदारी है कि वो अपनी अपनी पार्टी को बेहतर प्रदर्शन करने के लिए माहौल तैयार कर सकिए। ये अलग अलग तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। दरअसल ये वो तमाम बड़े चेहरे हैं जिनकी खुद की प्रतिष्ठा भी दांव पर रहेगी, यानी पार्टी का जो प्रदर्शन है उसकी ज़िम्मेदारी तो है ही, साथ ही अपनी भी प्रतिष्ठा दांव पर लगेगी। Nitish Kumar 15 साल का कार्यकाल और एक बार फिर से जीत दिलाने की इन पर ज़िम्मेदारी होगी। चंद्रमोहन हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। चंद्रमोहन, ये तमाम तस्वीरें हमने अपने दर्शकों को दिखाई, ये वो बड़े चेहरे हैं जिनकी प्रतिष्ठा दांव पर होगी। आप, आप क्योंकि लगातार वहाँ पर बने हुए हैं, अब चुनावों की तारीखों का ऐलान होना है, लेकिन बहुत पहले से उन तैयारियों को जमीनी स्तर पर आपने देखा। दावे तो बहुत बड़े बड़े हैं सभी की तरफ़ से, लेकिन जमीनी हकीकत क्या है?
बिल्कुल देखिए, आप सीधे तौर पर पार्टी के नेताओं को इस बात को लेकर इंतजार है कि कब चुनाव के तारीखों का ऐलान होता है और कब कितने चरणों में चुनाव होगा। लेकिन उससे पहले जैसे ही यह बात सामने आई है कि चुनाव आयोग की ओर से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, उसके बाद से पार्टी ऑफिस में गहमा-गहमी बढ़ी हुई है और Tejashwi Yadav अब से थोड़ी देर पहले ट्रैक्टर लेकर किसान विरोधी बिल को लेकर सड़क पर उतरे थे, खुद ट्रैक्टर चलाते हुए पार्टी ऑफिस पहुंचे हैं और अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तस्वीरों में भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरह से कि चुनाव आयोग का प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात सामने आई है और उसके बाद से पार्टी ऑफिस में गहमा-गहमी बढ़ी हुई है और सैकड़ों की संख्या में जो आरजेडी के कार्यकर्ता हैं वो यहां पर पार्टी ऑफिस पहुंच गए हैं, Tejashwi Yadav के समर्थन में नारे लगा रहे हैं और उसके साथ ही जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक अब से थोड़ी देर बाद यह जानकारी सामने आएगी कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar कब अपने पार्टी ऑफिस पहुंच रहे हैं।
जी। हम्म।
हालांकि चुनाव की तैयारी को लेकर आज से दो दिन पहले से मुख्यमंत्री Nitish Kumar चार से पाँच घंटे रात नौ बजे तक पार्टी ऑफिस में आकर बैठ रहे हैं, लोगों से, अपने कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं और वहीं bjp के जो तमाम नेता हैं वो यहाँ वो पहुंच रहे हैं, अपने पार्टी ऑफिस कार्यकर्ताओं से बात कर रहे हैं, मिल रहे हैं।